गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स भजनपाल भाटी एडिटेशनल गुरूप के डिजीटर वर्ड में आपका स्वावत है डियर स्टुडेंट्स आज हम हिंदी व्याकरन खंड के अंतरगत जो प्रकरण पढ़ने जा रही हैं वह है अलंकार हमारे पाठे क्रम में एक प्रकरण है कावे संदरे के तत्व कावे संदरे के अंतरगत हम अलंकार रस तथा छंद के विश्य में पढ़ेंगे आज हम इनमें सबसे पहले तत्व अलंकार के विश्य में जैनेंगे आईए सबसे पहले हम अलंकार की परिवाजा को समझते हैं काफ्य सोभा करांग धर्मान अलंकरां प्रेचक्षते यह एक संस्कृत के महान कभी हुए हैं दंडी तो संस्कृत के कभी दंडी ने अलंकार के विश्य में संस्कृत में इस पंक्ती को लिखा इस पंक्ती का अर्थ है कि काव्य सोभा करांग अर्थत काव्य की सोभा को बढ़ाने वाले धर्मान धर्मों को अर्थत तत्वों को अलंकार प्रेचक्षते कहा जाता है अर्थत काव्य की सोभा बढ़ाने वाले तत्वों को अलंकार कहा जाता है या कहते हैं अलंकार सब्द का अर्थ होता है आबूशन या गहना जिस प्रकार से आबूशन किसी इस्त्री के सौंदर्य को और अधिक बढ़ा देते हैं उसी प्रकार से कवीता में अलंकारों का प्योग करने से कवीता का आनन्द और भी बढ़ चाता है अलंकार के भेद अब हम अलंकार के भेद के विश्य में जानेंगे अलंकार के दो भेद होते हैं ए सब्दालंकार और बै अर्थालंकार अब सबसे पहले हम अलंकार के पहले भेद या प्रकार सब्दालंकार के विश्य में जानेंगे सब्दा अलंकार जहां कुछ सब्दों के कारण काव्य में चमतकार तथा आकर्षन प्रतीत होता है वहां सब्दा अलंकार होता है जैसे के एक उधारन है यहां पर यहां काव्य पंति है चारू चंज की चंचल किरने खेल रही है जल्थल में यहां पर यह चैवार्ण की बार-बार आवति होने से काव्य में आकर्षन या सब्दा अलंकार के विष्यए में एक विशेश बात और है कि यदि यहां पर क्योंकि सब्दों के कारण यहां पर आकर्शन होता है और यदि हम उन सब्दों की जगह उनके प्रायबाची को अगर प्रियोग करते हैं तो उसका जो सौंदर है वो समाप्थ हो जाता है काव्य का जैसे कि यहां हम अगर चंद्रमाग की जगए इसका प्रयवाची ससी का प्रयोग करें तो इस कावे पंग्ती में वो आकर्षन वो संदर नहीं रहेगा जैसे कि फिर हो जाएगा कि चारू ससी की चंद्र किरने क्योंकि हमने चंद्र की जगए यहां पर ससी का प्रयोग का लिया जो कि चंदर का ही एक प्रायवाची है तो अगर हम यहाँ पे ससी का प्रयोग करते हैं तो इस कावय पंक्ती में वो संदर नहीं रह जाता है इसलिए सब्दालंकार में यदि किसी सब्द के प्रायवाची को रख दिया जाता है तो उस पंक्ती का उस कावे का जो सुंदर है वो समाप्त हो जाता है सब्दालंकार के भेद वैसे देखा जाए तो सब्दालंकार के 20 से अधिक भेद होते हैं लेकिन यहां हम अपने पाठे करम के अनुसार सब्द अलंकार के तीन मुख्य भीदों के विश्य में ही जानेंगे इनमें सबसे पहला अलंकार है अनुप्रास अलंकार दूसरा अलंकार है यमक अलंकार तीसरा अलंकार है शलेश अलंकार अलंकार का दूसरा भीद है अर्था अलंकार अब हम अर्था लंकार की प्रिवाजा को समझेंगे जहां काव्य में अर्थ की कारण सोंदेरे उत्पन होता है वहां अर्था लंकार होता है अर्था लंकार के भीद अर्था लंकार के निमलिकित साथ भीद है नमबर एक उपमा लंकार नमबर दो रूपक अलंकार नमबर तीन उत्प्रेक्षा अलंकार नमबर चार भ्रांतिमान अलंकार नमबर पांच पृतीप अलंकार नमबर छे संदेह अलंकार और नमबर साथ अतीश्योक्ति अलंकार Dear Students, हम अलंकार का प्रियोग क्यों करते हैं एया हमें अलंकार की जनकारी होना किसलिए आशक्सत है इसके विशेयम में मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ कि जब हम काव कंड केंतरगत, काव की जब हम व्याख्या को करते है तो उसके अंदर हमें कावर गथ सौंधरते लिखना होता है और कावेगत सौंदरे में हमें ये बताना होता है कि इसमें किस अलंकार का प्रियोग किया गया है इसलिए ही हमें अलंकार की जनकारी होना आवसक है क्योंकि अगर हमें अलंकार की जनकारी नहीं होगी तो हम यह नहीं बता पाएंगे कि इस काव्य में किस अलंकार का प्रूर किया गया है तो dear students आपको अलंकार की जो करिभासा और जो भेद मैंने आज बताएं हैं उनको आपको हिंदी की नोट लूप में सुंदर हैंड राइटिंग में लिखना है और आपके इतने कारे को याद करना है कल मैं आपको सब्दा लंकार का प्रूथम फेद अनुप्रास अलंकार पढ़ाओंगे